जय माता दी आप सभी को। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि जब शक्तियाँ आपकी परीक्षा लेती हैं तो आपके साथ में क्या-क्या घटनाएँ घटित होती हैं। अक्सर लोगों के मन में ऐसा प्रश्न बार-बार उठता है, जब देवी देवताओं की पूजा लोग करना शुरू कर देते हैं और उसके बाद बावजूद भी उनके साथ में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा होता है, बल्कि उनके साथ में कई ऐसी घटनाएँ घटित हो रही होती हैं जिससे वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तब वो भक्तों के पास चक्कर काटने शुरू कर देते हैं कि हमारे घर में किसी की दुर्घटना हो गई, हमारे घर में कोर्ट केस चल रहा है, हमारे शरीर के ऊपर किसी ने बंधन कर दिया है, हमारे घर में बरकत नहीं हो रही, हमारे घर में बार बार चीज़ें चोरी हो जा रही हैं, या हमारे घर में कोई ना कोई व्यक्ति बार बार बीमार पड़ जाता है। और इन सभी सवालों का जवाब पाने के लिए लोग भक्तों के पास, ओझाओं के पास, तांत्रिकों के पास जाना शुरू कर देते हैं। और अगर कोई अच्छा साधक मिल गया, अच्छा भक्त मिल गया तो वो उनको सही मार्ग दिखा देता है। लेकिन अगर कोई बुरा मिल गया, बुरी प्रवृत्ति का मिल गया, कोई लालची, लोभी, कपटी व्यक्ति मिल गया तो निश्चित रूप से वो उनका जीवन और भी ज़्यादा बर्बाद कर देता है। ऐसे में लोगों के मन में ये प्रश्न बार बार आता है कि हम तो पूजा कर रहे हैं, हम तो पाठ कर रहे हैं, उसके बावजूद भी हमारे साथ में ये सब क्यों हो रहा है। ये सभी चीज़ें आपके साथ में तब होनी शुरू होती हैं जब आप एक सच्ची भक्ति के मार्ग पर चल रहे होते हो। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए आप भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं, सच्चे भक्त हैं उनके, और एकदम सच्ची भक्ति आप उनकी करते हैं, लेकिन आपके मार्ग में बार बार चैलेंजेस आते हैं, बार बार आपको ऐसी घटनाओं का सामना करना पड़ता है जो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर देती है। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि जितनी सच्ची आपकी भक्ति होगी उतनी ही कड़ी परीक्षा आपको देनी पड़ेगी, तभी आप ये बत, ये पहचान सकेंगे कि आप एक सच्चे भक्त हैं। और जितनी कड़ी परीक्षा आपकी होगी और अगर आप उस परीक्षा में सफल हो जाते हैं तो उतने ही बड़े और उतने ही सच्चे भक्त आप बन कर के सामने आते हैं। जब आपके साथ में बुरा होना शुरू हो जाता है भक्ति की राह पर, साधना की राह पर, तपस्या की राह पर, तो वहाँ से आपकी परीक्षाएँ होनी शुरू हो जाती हैं। आपके इष्ट, आपके कुल देवता या फिर जिनको भी आप मानते हैं वो आपकी परीक्षा लेनी शुरू कर देते हैं। परीक्षाएँ भी कई प्रकार की होती है। आपको शरीर से परीक्षा देनी पड़ सकती है, आपको मन से परीक्षा देनी पड़ सकती है, आपको धन से परीक्षा देनी पड़ सकती है, आपको परिवार से परीक्षा देनी पड़ सकती है।
आपको बार बार आपके मार्ग में बाधाएँ आने लगेंगी, बार बार रुकावटें आने लगेंगी और आप बार बार निराश हो जाओगे। लेकिन जो लोग सच्चे होते हैं, सच्चे भक्त होते हैं, सच्ची भक्ति करने वाले होते हैं, वो कितनी भी परेशानी में क्यों ना पड़ जाएँ, कितनी भी मुसीबत में क्यों ना पड़ जाएँ, लेकिन वो अपने इष्ट को, अपने कुल देवता को कभी भी दोष नहीं देते, बल्कि जो नेगेटिव प्रवृत्ति के लोग होते हैं वो ही बार बार देवी देवताओं को कोसते हैं और सारा ब्लेम उन्हीं के ऊपर डाल देते हैं कि वो ही सब कुछ करने वाले हैं। तो यहाँ पर जब शक्तियाँ आपकी परीक्षा लेना शुरू कर देती हैं तो आपके साथ में क्या-क्या होता है, मैं आज आपको उसके बारे में पूरी जानकारी दूँगा। वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको एक एक चीज़ अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर दबाएँ। जब हम पूजा पाठ करना शुरू कर देते हैं तो शुरुआती दौर में तो हमारे साथ में कुछ नहीं होता, सिंपल छोटी-छोटी चीज़ें आपके साथ में होनी शुरू होती हैं, जैसे कि आपको थोड़ा शारीरिक कष्ट होना शुरू हो जाता है, कई लोगों को हाथ पैरों में सूजन आ जाती है, कई लोगों को शरीर में थोड़ा पेन होना शुरू हो जाता है, कई लोगों को थोड़ा सिर में दर्द होना शुरू हो जाता है। ये तो शुरुआती लक्षण होते हैं जहाँ पर आपको देवी देवताओं की कृपा प्राप्त होनी शुरू हो जाती है। जब आप देवी देवताओं को पूजते हैं तो सबसे पहले तो देवी देवता आपसे प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि आप उनको मना रहे होते हो, बार बार आप उनको बुला रहे होते हो, उनकी भक्ति कर रहे होते हो, तो उससे प्रसन्न होकर के वो आपको आशीर्वाद प्रदान कर देते हैं, अपनी कृपा आपके ऊपर कर देते हैं और वापस से अपने स्थान पर चले जाते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप बार बार उनको बुला रहे होते हो, तब वो सोच में पड़ जाते हैं कि ये हमारा ये भक्त तो हमको बार बार पुकार रहा है, अब तो हमको जाना ही पड़ेगा। तो जब देवी देवता अपने भक्त के पास आते हैं, आने से पहले वो अपने भक्त की परीक्षा लेते हैं। अब परीक्षा के तौर पर वो कोई किसी भी तरह की परीक्षा ले सकते हैं और मैं आपको सच्ची बात बताऊँ, परीक्षा आपकी वही होती है जिस जिस मामले में आप सबसे ज़्यादा कमज़ोर होते हैं, उसी मामले से जुड़ी परीक्षा आपकी देवी देवताओं के द्वारा, शक्तियों के द्वारा ली जाती है। उदाहरण के तौर पे मान लीजिए आप अपने इष्ट के नाम से व्रत रखते हैं, उपवास रखते हैं, जबकि आपसे व्रत नहीं रखे जाते, लेकिन फिर भी आप व्रत रख रहे हैं, उपवास रख रहे हैं और भूखा आपसे नहीं रहा जाता है, तो परीक्षा के तौर पर आपके सामने ऐसी ऐसी चीज़ें आएंगी कि जिनको देखने के बाद में आपका मन ऐसा करेगा कि मैं इन चीज़ों को खा लेता हूँ, व्रत मैं कल रख लूँगा, व्रत मैं परसों रख लूँगा, और बार बार ऐसी ऐसी चीज़ें आपके सामने आएंगी कि यह आपका व्रत खंडित हो जाएगा, आपका व्रत टूट जाएगा। तो जिस मामले में जो व्यक्ति कमज़ोर होता है उसी मामले में देवी देवता उस साधक की, उस भक्त की परीक्षा लेते हैं और ये परीक्षा तब तक लगातार चलती रहती है जब तक कि देवी देवता आपको दर्शन नहीं दे देते, आपके पास नहीं चले आते या फिर आपके ऊपर अपनी पूर्ण कृपा नहीं कर देते, तब तक वो आपकी परीक्षा लेते रहते हैं। आपके घर में आपसे लड़ाई झगड़ा लोग करना शुरू कर देते हैं, आपके परिवार के लोग आपको बोलना शुरू कर देते हैं कि तुम्हारी वजह से ही घर बर्बाद हो रहा है, तुम इतनी पूजा पाठ करते हो, तुम कोई उल्टी सीधी चीज़ें कर रहे हो, तुम गलत पूजा कर रहे हो, या फिर तुम इतनी पूजा कर रहे हो उसकी वजह से हम सभी लोग दुखी हैं, हमारे काम नहीं बन रहे। इस तरह से लोग आपको घर में ही कोसना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा घर में कोई दुर्घटना भी हो सकती है आपके, लेकिन वो दुर्घटना ऐसी नहीं होती है कि जो आपको बहुत ज़्यादा संकट में डाल दे। वो मामूली सी चीज़ होती है और जो तुरंत ठीक भी हो जाती है। तो ऐसी चीज़ें भी कई बार भक्तों को, भक्तों के साथ में घटित हो जाती हैं। मैं एक ऐसे व्यक्ति को जानता हूँ जो माता के बड़े भक्त हैं, माता के सच्चे भक्त हैं। तो उनकी उनकी एक आदत थी कि वो माता की भक्ति तो करते थे, माता की साधना करते हैं, उनकी पूजा पाठ करते हैं, लेकिन उन्होंने आज तक कभी भी माता से कोई भी चीज़ नहीं मांगी अपने मुख से, केवल और केवल बस उनको, उनकी भक्ति करी है, उनकी सेवा करी है। तो एक बार जब माता माता उनके शरीर के ऊपर आई और माता उनसे काफ़ी प्रसन्न थी पहले से ही, क्योंकि वो बड़े भक्त थे उनके, लेकिन माता कहीं ना कहीं उनसे रुष्ट भी थी, नाराज़ भी थी, क्योंकि वो उन माता से कभी भी कोई चीज़ नहीं मांगते थे और इसी बात को लेकर के माता उनसे रुष्ट थी। और एक बार वो अपने गुरुजी के यहाँ जा रहे थे दर्शन करने के लिए, वहाँ पर माता का भी मंदिर है, वो दर्शन करने के लिए जा रहे थे तो रास्ते में उनका एक्सीडेंट हो जाता है और उनके पैर में फ्रैक्चर आ जाता है, उनका पैर थोड़ा सा क्रेक हो जाता है, टूट सा जाता है, लेकिन वो बाद में ठीक भी हो जाते हैं। तो बाद में जब उनके ऊपर माता आती हैं तो वो खुद कहती हैं कि इसने आज तक मुझसे कोई भी चीज़ नहीं मांगी और इसी वजह से मैंने इसको ये संकट दिया, इसको ये कष्ट दिया, क्योंकि ये इतने अहंकार में है, ये इतने घमंड में है कि ये मेरी भक्ति तो करता है लेकिन ये मुझसे कुछ नहीं मांगता।
अब ये मेरा पुत्र है और मैं इसकी माँ हूँ और पुत्र हमेशा अपनी माता से ही माँगता है, अपनी माँ से ही जो कुछ भी चाहिए होता है, एक बच्चा अपनी माँ से ही कहता है। तो जब अगर आप भी देवी देवताओं की सच्ची भक्ति करेंगे, उनकी उपासना करेंगे, तो निश्चित रूप से आप देवी देवताओं से ही मांगेंगे, उनसे ही प्रार्थना करेंगे, उनसे ही मांगेंगे। लेकिन शक्तियाँ परीक्षा भी लेती हैं और कई बार लोग अहंकारी भी हो जाते हैं, तो अहंकार में आकर के लोग कई बार अपशब्द भी बोल देते हैं या फिर क्रोधित भी हो जाते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर यही बताना चाहता हूँ कि कभी भी आपको जब भी आप पूजा पाठ कर रहे हैं तो अगर आपके मार्ग में कोई बाधाएँ आ रही हैं, कठिनाइयाँ आ रही हैं, तो आपको उनसे घबराना नहीं है, क्योंकि शक्तियाँ परीक्षा लेती हैं और जब आप उन परीक्षाओं में सफल हो जाते हैं, बार-बार परीक्षा आपकी ली जाती है, लेकिन उसके बावजूद भी आप डटे रहते हैं, खड़े रहते हैं और अपनी भक्ति करते रहते हैं, बल्कि और भी ज़्यादा भक्ति आप करनी शुरू कर देते हैं, तो देवी देवता आपसे प्रसन्न हो जाते हैं और आपकी सारी परीक्षाएँ वो ख़त्म कर देते हैं और आपको आशीर्वाद प्रदान करते हैं। फिर उसके बाद में आपका उन और उनका साथ हमेशा हमेशा के लिए बना रहता है। जय माता रानी की।